मस्त अध्यापर्ट एवों मेरे छोटे बुले फैयन और बाई हूं सबसे पहले सुख बात जीवन की इस भात दोर ने इंसान की वाउसित पर करती इंगिश्टे नाते छीन लिए हैं आज इसी की संबंदित माज आपको एक कविता सुनाना चाहती हूं आज शाया भ्यार्ट लग सुनेंगे बैंट जाता हूं मिट्टी पे अफसर क्योंकि मुझे अपनी योकाद अच्छी रखती है मैंने समंदर से सीखा है जीने का सलीखा चुपचाप से बहना और अपनी मोज में रहना ऐसा नहीं कि मुझे में एहम नहीं पर सच कहता हूं मुझे में फरेव नहीं जल जाते हैं मेरे अंदाज से मेरे दुश्मन क्योंकि मैंने इस जमाने से ना मुहबद बदली ना ही मेरे तोस एक घड़ी खरीद कर क्या बांद ली वक्त ही मेरे पीछे पड़ गया सोचा था घर बना कर सुगून से रहूँगा पर घर की जरूरतों में मुसाफिर बना डाला सुगून की बात मत कर आगालिब वो बच्पन वाला अक्पार अब नहीं आता शोब तो माबाम की पैसे से पूरे हुआ करते हैं जनाब अपने पैसों से तुछ जरूरते पूरी होती है जिंदिकी की भाग दोड में क्यों वक्त की रंगत चली जाती है हस्थी खेलती जिंदिकी भी क्यों आम हो जाती है एक सवेरा था जब हसकर उठा करते थे हम और अपना मुस्कुराए हिश्याम हो जाती है कितना दूर चले गए हम रिष्टों को निभाते निभाते हमने खुद को खो दिया अपनों को पाते पाते लोग कहते हैं हम मुस्कुराते बहुत हैं और हम ठक गए जड़ चुपाते चुपाते खुश हूँ और सबको खुश रखता हूँ लापरवा हूँ फिर भी सब की परुहा करता हूँ महगी से महगी घड़ी खरीद कर बांद ली पर वक्त फिर भी मेरा ना हुआ हम तो यूँ ही दिलों को साफ रखने की बात किया करते थे पता नहीं था कीमत पुश हैरों की हुआ करती है चाहता हूँ कि सारी दुनिया बददून पर इस दो वक्त की रोटी के जुगार से पुरसत ही नहीं मिलती खुदा नहीं तो जिक्र क्यों और अगर खुदा है तो फिक्र क्यों दो बाते इंसान को अपनों से दूर कर देती हैं एक एहम और दूसरा वहम मुझे जिंद्गी का इतना तजुर्बा तो नहीं Grandpa सुना etiquette में लोग दीन नहीं देते किसी की गलतियों का हिसाग न कर कुद को सुधा ऊपर इश्वर एठा है तो हिसाग नकर भनाती